Hello and welcome students, welcome to our YouTube channel. और आज के वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ top nine new words in English. तो स्टूडेंट्स, ये जो न्यू वर्ड्स हैं जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ इंग्लिश के, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हैं। तो आप सभी से मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए स्टूडेंट्स, बिना टाइम को वेस्ट किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो स्टूडेंट्स, आज का सबसे पहला जो वर्ड है वो है कप ऑफ टी। तो कप ऑफ टी एक इडियम्स है, जैसे हिंदी में मुहावरे होते हैं वैसे ये इंग्लिश का एक मुहावरा है कप ऑफ टी, जिसका अर्थ होता है बस की बात। कप ऑफ टी का मतलब होता है बस की बात। जैसे कि मुझे कहना है कि dancing is not my cup of tea, तो मतलब डांस करना मेरी बस की बात नहीं है, मुझे डांस नहीं आता है, ठीक है। सेकेंड वर्ड देखते हैं। तो सेकेंड वर्ड है हमारा I freaked out. I freaked out मतलब मेरे तो होश ही उड़ गए, मेरे तो होश ही उड़ गए। ये हम रेगुलर डे में यूज़ करते हैं ये वर्ड को। अगर आपको इसको इंग्लिश में बोलना होगा तो आप कैसे बोलेंगे? I freaked out. I freaked out मतलब मेरे तो होश ही उड़ गए, ठीक है। थर्ड वर्ड, थर्ड वर्ड है स्टॉप यैपिंग। स्टॉप यैपिंग का मतलब होता है बक बक मत करो। कोई इंसान बहुत ही ज़्यादा आपके सामने बक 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 बोले जा रहा है कंटिन्यूसली और वो बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग होता है। आप चाहोगे उसको बोलने का कि प्लीज़ बक बक मत करो, तो उसको आप कैसे बोलोगे? स्टॉप यैपिंग। स्टॉप यैपिंग मतलब बक बक मत करो। फोर्थ वर्ड, फोर्थ वर्ड है कि मैं सोने जा रहा हूँ। अगर आपको बोलना है कि आ, मैं, मैं सोने जा रहा हूँ तो आप कैसे बोलेंगे? मान लीजिए आपको बोलना है कि मैं सोने जा रहा हूँ तो आप कैसे बोलेंगे इंग्लिश में? आप बोलेंगे I am going to hit the sack. I am going to hit the sack का मतलब ये नहीं है कि आप किसी को मारने जा रहे हो, इसका मतलब होता है मैं सोने जा रहा हूँ। मैं सोने जा रहा हूँ या सोने जा रही हूँ को बोलेंगे इंग्लिश में I am going to hit the sack. चलिए फिफ्थ वर्ड देख लेते हैं आज का। फिफ्थ वर्ड है कि I am fed up of his banal tanks. I am fed up of his banal tanks का मतलब होता है मैं उसकी घिसी पिटी बातों से तंग आ रहा हूँ। मैं उसकी घिसी पिटी बातों से तंग आ रहा हूँ का मतलब होता है I am fed up of his banal tanks, ठीक है। सिक्स वर्ड, सिक्स वर्ड है I am your pardon. I am your pardon का मतलब होता है मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ या चाहती हूँ, ठीक है। अगर आप किसी, किसी अपने मिस्टेक के लिए गिल्ट फील करते हो आपको बहुत ही ज़्यादा बुरा फील होता है और आप माफ़ी मांगना चाहते हो तो आप कैसे बोलोगे? I beg I beg your pardon. I beg your pardon का मतलब होता है मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता या चाहती हूँ। चलिए सेवेंथ वर्ड देखते हैं स्टूडेंट। सेवेंथ वर्ड है हमारा कम वाट में। हम लोग बोलते नहीं है कि रेगुलर डे में अरे जो होगा सो देखा जाएगा बोलते हैं, तो उसको आप इंग्लिश में कैसे बोल सकते हो? Come what may. Come what may का मतलब होता है जो हो सो हो देखा जाएगा बोलते हैं, तो वही जो हो सो हो को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? कम what may. चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। एट्थ वर्ड है हमारा you are so innocent. You are so innocent का मतलब होता है आप तो बिल्कुल भोले हो, आप तो बिल्कुल भोले हो। कोई इंसान बहुत ही ज़्यादा क्यूट होता है, बहुत ही ज़्यादा भोला होता है, तो उसको इंग्लिश में आप कैसे बोलोगे? You are so innocent. ठीक है, नाइन्थ वर्ड आज का है गलेबल। गलेबल मतलब होता है सीधा साधा। कोई व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा सीधा साधा है तो आप उसको बोलेंगे गलेबल, गलेबल। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये था आज का कुछ टॉप नाइन वर्ड्स इंग्लिश का, जिसको मैंने आप लोगों को हिंदी मीनिंग के साथ समझाया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी भी चीज़ में, कोई से भी वर्ड में, सेंटेंस में डाउट हो रहा है, आप इसके बारे में कुछ और भी क्वेरी करना चाहते हो, क्वेश्चन पूछना चाहते हो, तो बेझिझक आप कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। मैं श्योरली आपको रिप्लाई कर दूँगी अगर आपका जो भी डाउट होगा तो। And please don't forget to like this video. उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।